Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल द Hindu में छपी खबर, RBI regulation on cooperative sector, Kerala government to consult legal experts और द Hindu में छपे लेख cooperation awaits its finding Refugean movement के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह audio article GS paper two के राज व्यवस्था खंड से जुड़ा है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं।
हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English.
Bharat में सहकारी समितियां। 26 नवंबर का दिन भारत में संविधान दिवस और नेशनल मिल्क डे के तौर पर जाना जाता है। नेशनल मिल्क डे मनाने के पीछे की वजह है वर्गीज कुरियन का जन्मदिन। वर्गीज कुरियन देश में एक ऐसे व्यक्ति के तौर पर जाने जाते रहेंगे जिन्होंने दुग्ध उत्पादन में पिछड़े हुए देश को दुनिया के सबसे बड़े दुग्ध उत्पादक की श्रेणी में खड़ा कर दिया। कोऑपरेटिव यानी सहकारी मॉडल वाले उद्यम अमूल ने देश में सफलता की नई इबारत लिखी है। इस मॉडल से केवल देश में दूध का उत्पादन नहीं बढ़ा, बल्कि दुग्ध उत्पादन करने वाले किसानों को भी लाभ का हिस्सा मिला। किसानों के लाभ का यह हिस्सा चंद फीसद तक सीमित नहीं है। इसका अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि अमूल के एक लीटर दूध की कीमत अगर अट्ठावन रुपए है तो किसानों तक प्रति लीटर उनचास दशमलव एक रुपए पहुंचते हैं। किसानों तक लाभ पहुंचाने वाले इस मॉडल के महत्व को समझते हुए हाल ही में देश में सहकारिता मंत्रालय का गठन किया गया है। इसके पीछे सरकार की सहकार से समृद्धि की मान्यता काम कर रही है। आज का हमारा आर्टिकल Cooperatives की भारत में स्थिति पर बात करेगा। Cooperatives क्या हैं, इनका इतिहास क्या है, वर्तमान में इनकी स्थिति क्या है, ये तमाम पक्ष आज की चर्चा में शामिल किए गए हैं। इसके साथ ही Cooperatives के फायदे और चुनौतियों पर भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि Cooperatives क्या होते हैं, इनकी विशेषताएं क्या हैं। कोऑपरेटिव का अर्थ होता है सहकारी। सरल शब्दों में कहें तो साथ मिलकर काम करना। इसे आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि यह व्यवस्था one for each and one for one की तरह काम करती है। सहकारिता से मतलब किसी ऐसे स्वायत्त संगठन से होता है जहां कुछ लोगों का समूह अपनी इच्छा से साझा आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जरूरतों के लिए एक साथ आता है। संयुक्त तौर पर इसे लोकतांत्रिक ढंग से शासित किया जाता है। इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस द्वारा दी गई परिभाषा के मुताबिक सहकारी संस्थाएं लोगों पर केंद्रित, उन्हीं के द्वारा नियंत्रित और उनकी साझा सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक इच्छाओं को पूरा करने के लिए संचालित की जाती हैं। भारत में cooperative society cooperative societies act 1912 के तहत गठित की जाती है।
इसके प्रावधान के मुताबिक 18 साल से अधिक की उम्र के कम से कम 10 लोग जो साझा आर्थिक मकसद के लिए समझौता करने की क्षमता रखते हों, वे कोऑपरेटिव सोसाइटीज का गठन कर सकते हैं। कोऑपरेटिव के प्रकारों की बात करें तो भारत में consumer cooperative society, producers cooperative society, cooperative marketing society, cooperative credit society, cooperative farming society और हाउसिंग cooperative society देखने को मिलती है। कंज्यूमर cooperative society आम उपभोक्ता के हितों को सुरक्षित करने के लिहाज से गठित की जाती है। इसमें उपभोक्ता को वस्तुएं उचित दामों पर मुहैया कराई जाती हैं। इसमें उपभोक्ता वस्तुएं सीधे उत्पादकों या निर्माताओं से खरीदते हैं। इनके उदाहरण हैं केंद्रीय भंडार, अपना बाजार, सहकारी भंडार आदि। प्रोड्यूसर्स कोऑपरेटिव सोसाइटीज छोटे उत्पादकों के हितों को संरक्षित करने के लिए गठित की जाती हैं। इनमें वैसे छोटे उत्पादक होते हैं जिन्हें उत्पादन के लिए कच्चा माल, टूल्स, इक्विपमेंट, मशीनरी आदि को जुटाने में मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। हैंडलूम सोसाइटीज मसलन APPKO और Haryana handloom society producers cooperative societies के उदाहरण हैं। वहीं मार्केटिंग कोऑपरेटिव सोसाइटीज छोटे उत्पादकों और निर्माताओं द्वारा गठित होती हैं। ये अपने उत्पादों को व्यक्तिगत तौर पर बेचने में सक्षम नहीं होते हैं। ये सोसाइटीज सदस्यों से उत्पादों को एकत्रित करके बेचने का काम करती हैं। अमूल मार्केटिंग कोऑपरेटिव सोसाइटीज का ही उदाहरण है। कोऑपरेटिव फार्मिंग सोसाइटी में छोटे किसान एक साथ आकर लार्ज स्केल फार्मिंग के फायदे उठाते हैं। पानी पंचायत आदि इसके उदाहरण हैं। हाउसिंग cooperative society में सदस्यों के लिए जमीन खरीद कर घर तैयार किए जाते हैं। कुछ सोसाइटीज सस्ती कीमतों पर लोन मुहैया कराने का काम भी करती हैं। कोऑपरेटिव सोसाइटीज के प्रकारों से रूबरू होने के बाद इसकी विशेषताओं पर बात करते हैं। पहली विशेषता है ओपन मेंबरशिप। इसकी सदस्यता साझा हितों वाले सभी लोग हासिल कर सकते हैं। कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट के मुताबिक कम से कम 10 सदस्यों के साथ आने की जरूरत होती है। हालांकि एक्ट में अधिकतम संख्या को लेकर कोई बात नहीं की गई है। एक बार सोसाइटी बनने के बाद सदस्य अधिकतम संख्या का निर्धारण कर सकते हैं। दूसरी विशेषता है वॉलंटरी एसोसिएशन। इसमें सदस्य अपनी मर्जी से शामिल हो सकते हैं और अपनी इच्छा के मुताबिक ही संस्था को छोड़ सकते हैं। तीसरी विशेषता है राज्य का नियंत्रण। सदस्यों के हितों का ध्यान रखने के लिहाज से सोसाइटी के रजिस्ट्रेशन का प्रावधान किया जाता है। रजिस्ट्रेशन के दौरान सोसाइटी द्वारा सदस्यों और किए जा रहे व्यवसाय के बारे में जानकारी मुहैया करानी होती है।
cooperative society को अकाउंट भी मेंटेन करना होता है, जिसे सरकारी ऑडिटर के द्वारा ऑडिट किया जाता है। चौथी विशेषता के तहत कोऑपरेटिव के लोकतांत्रिक प्रबंधन को रखा जा सकता है। पांचवी विशेषता की बात करें तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज का मकसद लाभ कमाना नहीं होता, बल्कि अपने सदस्यों को सेवाएं मुहैया कराना होता है। आखिरी विशेषता की बात करें तो ये सोसाइटीज आपसी सहयोग के सिद्धांत पर काम करती हैं। कोऑपरेटिव सोसाइटीज के बारे में डिस्कस करने के बाद उनके इतिहास पर चर्चा करते हैं। इतिहास पर गौर करें तो कोऑपरेटिव का शुरुआती रिकॉर्ड 1761 में दिखाई देता है। इसके बाद पहली आधुनिक कोऑपरेटिव्स इंग्लैंड में 1844 में बनाई गई। भारत में इनका इतिहास काफी पुराना है। विधिक तौर पर सहकारी संस्थाओं पर बात होने से पहले भारत के कई हिस्सों में सहकारिता की अवधारणा पर कई संस्थाएं काम कर रही थी। ग्रामीण समुदाय में एकजुट होकर टैंक बनाने वाली संस्थाएं देवराई कहलाती थी और ग्राम वन बनाने वाली संस्था को वनराई के नाम से जाना जाता था। ऐसे ही त्रावणकोर में कुरिस और कोल्हापुर में भीसीस और फड़ के नाम सहकारी संस्थाओं के तौर पर सुनने को मिलते हैं। फड़ पानी को लेकर किसानों के बीच की गई साझेदारी होती है। आधुनिक समय में भारत में सहकारी समितियों को लेकर पहला गंभीर प्रयास मद्रास के गवर्नर वेंडलॉक के द्वारा किया गया था। साल अठारह सौ बानवे में वेंडलॉक ने फ्रेडरिक निकोलसन को मद्रास में सहकारी समिति की संभावनाओं पर रिपोर्ट तैयार करने का काम सौंपा। अठारह में सौंपी अपनी रिपोर्ट को उन्होंने फाइंड एफिंसन शब्दों के साथ अंतिम रूप दिया था। यहाँ पर एफिंसन से मतलब यूरोप में सहकारी समितियों के पुरोधा रहे फ्रेडरिक एफिंसन से था। उन्होंने यूरोप में स्वशासन, स्वजिम्मेदारी और स्व सहायता जैसे सिद्धांतों के आधार पर सहकारिता को बढ़ावा दिया। निकोलसन की रिपोर्ट के मुताबिक भारत को अपने यहाँ एक एफिंसन की जरूरत है। हालांकि भारत के एफिंसन की खोज स्वतंत्रता के बाद वर्गीज कुरियन के तौर पर पूरी हुई। इसके बाद निकोलसन एडवर्ड लॉ कमेटी में सदस्य के तौर पर शामिल हुए। इस समिति की सिफारिशों पर ही पहला कोऑपरेटिव कानून कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटीज एक्ट 1904 लागू किया गया। इसके बाद कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1912 को लागू किया गया। 1919 के भारत सरकार अधिनियम ने कोऑपरेशन के विषय को प्रांतों को ट्रांसफर कर दिया। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद की बात करें तो 1960 से देश में सहकारिता को बढ़ावा देने के लिए कुछ राष्ट्रीय स्तर के संस्थानों की स्थापना की गई। मसलन साल उन्नीस में नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉरपोरेशन और साल 1965 में नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना की गई। डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना के बारे में बताया जाता है कि तत्कालीन प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री आणंद में अमूल का प्लांट देखकर प्रभावित हुए और राष्ट्रीय स्तर पर उसी पैटर्न पर डेयरी विकास के लिए एक संस्था की स्थापना की गई। वर्तमान में मल्टी स्टेट cooperative act 2002 लागू है। इस एक्ट को उन्नीस के अधिनियम के स्थान पर लाया गया था। वैश्विक स्तर पर सहकारिता को बढ़ावा देने के मकसद से हर साल जुलाई के पहले शनिवार को इंटरनेशनल डे ऑफ cooperatives मनाया जाता है। हर साल इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस द्वारा वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटर नाम से रिपोर्ट जारी की जाती है। इतिहास को खंगालने के बाद आइए अब भारत में cooperatives की संवैधानिक स्थिति पर गौर करते हैं। सहकारी समितियां संविधान की सातवीं अनुसूची की राज्य सूची में बत्तीसवें नंबर का विषय है। सत्तानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2011 के जरिए साल 2012 में सहकारी समितियों को संवैधानिक संरक्षण दिया गया। गौरतलब है कि यह संविधान संशोधन अधिनियम 15 फरवरी 2012 को लागू हुआ था। इस अधिनियम के जरिए संविधान में तीन प्रमुख बदलाव हुए। इनमें पहला है सरकारी समितियां बनाने के अधिकार को मौलिक अधिकार बनाया गया। इसके जरिए अनुच्छेद उन्नीस एक सी में सहकारी समितियां शब्द जोड़ा गया। दूसरे संविधान के नीति निदेशक तत्वों में अनुच्छेद तैंतालीस बी जोड़ा गया। इस अनुच्छेद के मुताबिक राज्य सहकारी समितियों के स्वैच्छिक गठन, स्वायत्त कामकाज, लोकतांत्रिक नियंत्रण और पेशेवर प्रबंधन को बढ़ावा देने का प्रयास करेगा। तीसरे बदलाव में संविधान में भाग नौ बी जोड़ा गया। इस भाग को सहकारी समितियां नाम दिया गया। इसमें 243 जेड एच से लेकर 243 जेड टी तक के अनुच्छेद शामिल हैं। बहरहाल जुलाई 2021 में सुप्रीम कोर्ट ने भाग नौ बी के एक हिस्से को रद्द कर दिया था। कोर्ट के फैसले के मुताबिक अब नौ बी उन्हीं मल्टी स्टेट cooperative सोसाइटीज पर लागू होगा जो एक से अधिक राज्यों और संघ शासित प्रदेशों में काम करती है। कोर्ट ने माना कि अब एक ही राज्य में काम करने वाली सहकारी समितियों पर भाग नौ बी के प्रावधान लागू नहीं होंगे, क्योंकि पहले से राज्य सूची में शामिल होने के कारण ये राज्यों का अनन्य अधिकार है कि वे इन्हें शासित करने के लिए अपने कानून बनाएं। आपको बता दें कि इस तरह सुप्रीम कोर्ट ने साल 2013 के गुजरात हाई कोर्ट के फैसले को कायम रखा है, जिसने उस दौरान ठीक ऐसा ही तर्क देकर इस संशोधन को अमान्य करार दिया था। मिर्धा समिति, जगदीश कपूर और विखे पाटिल समिति भारत में cooperatives पर बनी प्रमुख समितियां हैं। सहकारी समितियों की संवैधानिक स्थिति पर बात करने के बाद जानते हैं कि इनका महत्व क्या है। सहकारी समितियों की सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि ये देश के उन कोनों तक वित्त पहुंचाने में सक्षम रही जहां सरकारी और निजी क्षेत्र भी कामयाब नहीं हो सके। इसकी दूसरी सफलता सामाजिक असंतुलन को कम करने में मानी जाएगी। सहकारिता क्लास डिफरेंस को कम करने में सक्षम है, यानी जहां हर सदस्य बराबरी की हिस्सेदारी रखता है, वहां पर विभिन्न वर्गों के बीच भेद देखने को नहीं मिलता। संविधान के भाग नौ बी में सहकारी समिति में अनुसूचित जाति या जनजाति और महिला सदस्यों के होने पर उनके लिए सहकारी समिति के बोर्ड में सीटों के आरक्षण का प्रावधान किया गया है।
औपनिवेशिक सत्ता वाली मानसिकता से मिली लाल फीताशाही से निजात दिलाने में सहकारी समितियों ने बड़ी भूमिका निभाई है। सहकारी समितियों से गांवों के स्तर तक अवसंरचना विकास मसलन सड़कें, शीत भंडार गृह, बिजली, परिवहन जैसी सुविधाओं का विकास हुआ है। भारत में सीमांत और छोटे किसानों की संख्या अधिक है। ऐसे में सहकारी कृषि किसानों की आय दोगुना करने में मददगार साबित हो सकती है। गौरतलब है कि सहकारी समितियों के ज़रिए किसानों को इनपुट्स समय पर हासिल हो सकेंगे। सहकारी समितियों के ज़रिए बिचौलियों के प्रभाव को कम करने में मदद मिली है। इससे किसान सीधे उपभोक्ता से जुड़ सकते हैं। ग्रामीण भारत की अर्थव्यवस्था में आमूलचूल बदलाव लाने में सक्षम सहकारी समितियों की राह में कुछ चुनौतियाँ भी हैं। भारत में सहकारिता के क्षेत्र में सबसे बड़ी चुनौती है कि यह लोगों के बीच से निकला हुआ मूवमेंट नहीं, बल्कि सरकार द्वारा लाई गई नीतियों का नतीजा है। इसलिए यहाँ की सहकारिता में यूरोप की तरह सहजता नहीं दिखी। दूसरी चुनौती है रजिस्ट्रार ऑफ़ कोऑपरेटिव सोसाइटीज की शक्तियाँ। इसकी भूमिका सहकारी संस्थाओं के मार्गदर्शक के तौर पर होनी थी, जो कि हालिया समय में डिक्टेटर के तौर पर देखी जा सकती हैं। एक से नियम बना के सभी समितियों को एक सांचे में फिट करने की कोशिश उनके नवाचार और मौलिकता को कम कर देती हैं। इसके अलावा शहरी सहकारी बैंकों के विनियमन के लिए आरबीआई और ग्रामीण बैंकों के लिए नाबार्ड एक सही विकल्प नहीं है। जानकारों के मुताबिक इससे नाबार्ड अपने मूल मकसद पर काम ही नहीं कर पाता। एक अन्य चुनौती है नियमन के लिए शहरी और ग्रामीण सहकारिता को अलग अलग करके देखना। इससे 21वीं सदी में भी गाँवों और शहरों का दकियानुसी विभाजन दिखाई देता है। इसके अलावा भारत में कोऑपरेटिव बैंक्स में एनपीए की समस्या भी लगातार बढ़ी है। इन चुनौतियों के मद्देनजर देखते हैं क्या हो आगे की राह। सबसे पहले सदस्यों का प्रतिनिधित्व प्रबंधन के स्तर पर सुनिश्चित किए जाने की ज़रूरत है। इसके साथ ही लोगों की भागीदारी को बढ़ावा देने पर ध्यान दिया जाना चाहिए। ऐसे नियम जो गैर ज़रूरी प्रतिबंधों को बढ़ावा देते हों, उन्हें खत्म किए जाने की ज़रूरत है। डेयरी क्षेत्र में जैसे अमूल की सफलता दिखाई देती है, उस तरह की कामयाबी कृषि के क्षेत्र में देखने को नहीं मिली है। समय समय पर कृषि के क्षेत्र के लिए एक वर्गीस कुरियन जैसी शख्सियत की ज़रूरत पर ज़ोर दिया जाता है। सहकारी समितियों में भी ऐसे नेतृत्व को विकसित करने की ज़रूरत है, जो सरकारी नीतियों में सहकारिता के हितों को सुनिश्चित कर सकें। कोविड से बदहाल अर्थव्यवस्था में कोऑपरेटिव्स को संगठित और मज़बूत बनाने के लिए सरकार द्वारा सहकारिता मंत्रालय की पहल महत्वपूर्ण कदम साबित होगी। इस उम्मीद के साथ आर्टिकल का अंत संयुक्त राष्ट्र के पूर्व महासचिव कोफी अन्नान के कहे शब्दों से करते हैं। लोकतंत्र, समानता और एकजुटता के मूल्यों पर आधारित निजी पहल, उद्यमिता और स्वरोजगार के सिद्धांतों पर गठित होने वाला सहकारी आंदोलन न्यायपूर्ण और समावेशी आर्थिक व्यवस्था का मार्ग तैयार करने में मददगार साबित हो सकता है।
आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल। सहकारिता क्या है? इसके महत्व पर चर्चा करते हुए चुनौतियों का उल्लेख कीजिए।